नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? अगले तीन महीने में आप अपनी पूरी ज़िंदगी को पूरे तरीके से बदल सकते हैं। तो अगले तीन महीने ऐसी क्या चीज़ें आप करें कि आपकी ज़िंदगी पूरी तरीके से बदल जाए। हंड्रेड परसेंट आपकी लाइफ सिर्फ़ और सिर्फ़ अगले तीन महीने में हंड्रेड परसेंट बदलता हुआ सिर्फ़ आप ही नहीं देखें, दूसरे भी देखें। तो क्या क्या करें, ठीक है? अगर कुछ चीज़ों को आप डिक्लटर करने की बहुत टाइम से सोच रहे थे, यही टाइम है, इस टाइम पर आप उन्हें डिक्लटर कर दें, पूरी तरीके से डिक्लटर कर दें, छोड़ दें, हटा दें, निकाल दें, सफ़ाई करें। बहुत टाइम से जो चीज़ें आपने रखी हुई हैं, जमा करके रखी हैं, तब ये काम आएँगी, अब काम आएँगी। अगर वो काम नहीं आ रही हैं ना पिछले तीन चार सालों में, तो ट्रस्ट मी वो कभी भी काम नहीं आने वाली हैं। निकाल दें, जिसको ज़रूरत है उसको दे दें। डिक्लटर अगर आपका घर होता है, आपका घर साफ होता है, तो ये एक पॉजिटिविटी को रेडिएट करता है और आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है पॉजिटिव इंसान होने में, पॉजिटिव माइंडसेट होने में, पॉजिटिव एनर्जी निकलने में। तो जितनी भी जगह होगी वो खुल करके सांस लेना शुरू करेगी, वहाँ पर भी ऑक्सीजन जाना शुरू करेगी और वहाँ पर आप नई चीज़ों के लिए जगह बना पाएँगे, ठीक है। तो डिक्लटर करें। अब डिक्लटर करने के साथ साथ जैसे आपने अपने घर की जो चीज़ें थी और आपके पास में ऐसा कुछ सामान था जो पिछले चार पाँच सालों से यूज़ नहीं हो रहा, कपड़े थे और भी बहुत सारी अलग अलग चीज़ें थी जो यूज़ नहीं हो पा रही थी, उनको डिक्लटर करना शुरू करेंगे। उसके साथ साथ अपने माइंड के ऊपर भी काम करना शुरू करें। जैसे जैसे आप उन पुरानी चीज़ों को निकाल रहे हैं, वैसे वैसे ही आप अपने माइंड के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें रखी हुई हैं जो आप नहीं चाहते हैं रखी हों, उनको निकालना शुरू कर दें। ये सोचना शुरू कर दें, अगले तीन महीने तक मुझे उन चीज़ों के बारे में नहीं सोचना है, नहीं सोचना है, नहीं सोचना है, कॉन्शियसली नहीं सोचना है, ठीक है। थोड़ी सी मेहनत करेंगे ना, देखिए मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ में करेंगे ना, आपको सफलता जरूर मिलेगी, ठीक है। तो डिक्लटर योर हाउस, जितनी भी पुरानी चीजें रखी हैं, एंड डिक्लटर योर माइंड, जो चीजें आपके लिए यूजफुल नहीं है, कोई भी वैल्यू को ऐड नहीं कर रही हैं, चॉप कर दें, निकाल दें, ठीक है। यानी कि आपके घर से, आपके माइंड से धीरे धीरे करके, धीरे धीरे करके घर साफ होता है ना, धीरे धीरे करके माइंड भी साफ होता है, कोई बात नहीं। यहाँ पे तो पैंसठ से सत्तर हजार चीजें हैं, वहाँ तो फिर भी कम है, सोचिए उसको फिर भी जल्दी हो सकता है कि वो डिक्लटर हो जाए आपका घर, आपका किचन, आपकी जो और चीजें, आपकी रैक्स वगैरह जो हैं, आपकी जो कबर्ड्स वगैरह है, वो जल्दी से डिक्लटर हो सकती हैं। यहाँ तो रोज पैंसठ से सत्तर हजार थॉट्स का जमावड़ा है, तो उसको डिक्लटर होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो अपने साथ थोड़े से पोलाइट रहें, अपने साथ थोड़े से हम्बल रहें और बस कंटिन्यू इस प्रैक्टिस को करते रहें अगले तीन महीने तक, ठीक है।
अगले तीन महीने तक अपनी मेंटल हेल्थ के ऊपर काम करना ही है आपको एटलीस्ट पाँच मिनट तक। जैसे डीक्लटर माइंड के ऊपर आपने काम करा ना, जो कि आपने डीक्लटर हाउस के साथ में किया है, बिल्कुल वैसा ही मेडिटेशन रोज करें। चाहे आप पाँच मिनट निकाल सकें अपने लिए, लेकिन निकालें, ज़रूर निकालें, ज़रूर निकालें, ये आपको बहुत हेल्प करेगा। अगर आप थोड़ी सी देर मेडिटेशन कर पाएँगे, ट्रस्ट मी, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा, क्योंकि मेडिटेशन हमारे वो जो पैंसठ से सत्तर हज़ार थॉट्स वाली बात बोली है ना, उसको शांत करने में आपकी बहुत मदद करता है, थॉट्स के फ्लो को कम करने में आपकी बहुत मदद करता है, ठीक है। और इसके बाद जो चीज़ें आप नहीं कर पाते हैं, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जैसे मान लीजिए आप वर्कआउट नहीं कर पाते हैं, आप एक्सरसाइज नहीं कर पाते हैं, आप पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, आपके लिए कुछ ऐसी चीज़ें जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, आप जानते हैं कि आप करना चाहते हैं लेकिन आप नहीं कर पाते हैं, इन तीन महीनों में आपको ज़बरदस्ती उनका अपना हिस्सा बनाना ही है। आपको ये सोच लेना है कि कॉन्शियसली करना है, मुझे मुझे कॉन्शियसली करना है। मेडिटेशन इसमें आपकी हेल्प कर देगा। अगर आप मेडिटेट करते हैं रोज डेली सिर्फ पाँच से दस मिनट भी आप कर लेते हैं, तो जब आप उन चीज़ों के ऊपर धीरे धीरे करके काम करना शुरू करते हैं और ये सोच लेते हैं कि अगले तीन महीने आपको काम करना ही है, करना ही है, आपको उन चीज़ों के ऊपर काम करना है जो अब तक आप नहीं कर पा रहे थे। सुबह जल्दी उठना नहीं हो पा रहा था, वर्कआउट नहीं हो पा रहे थे, ढेर सारा पानी नहीं पी पा रहे थे, जंक फूड नहीं छोड़ पा रहे थे, हल्का भोजन नहीं कर पा रहे थे, पढ़ाई नहीं कर पा रहे थे, मेडिटेशंस नहीं कर पा रहे थे, जो कुछ भी हो आप नहीं कर पा रहे थे, आपको अगले तीन महीने तक उन चीज़ों को अब करना शुरू करना है। अब पहली ही वाली बात पे फिर से आते हैं, डीक्लटर आपके फ़ोन के अंदर की चीज़ें। बहुत सारी ऐसी चीज़ें रखी होती हैं हमने जो हम ये सोचते हैं कि अरे अभी हम सेव कर लेते हैं, बाद में इसको देखेंगे, वो जमा होती ही चली जाती हैं, वो होती ही चली जाती हैं। तो टाइम टू टाइम इसका भी डिक्लटर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं उनको अपने ईमेल में डाल करके रख दें, लेकिन अपने फ़ोन को साफ करें। सच बता रही हूँ, इधर हम बहुत सारा बोझा, बहुत सारा भारीपन, बहुत सारी नेगेटिविटी लेकर के चलते हैं। जो चैटिंग्स, जो बातें आपको आज कुछ नहीं दे रही हैं, कुछ भी सर्व नहीं कर रही हैं, हटा दीजिए उसे। सोचना, देखना, पढ़ना, बोलना सब बंद कर दीजिए। अगर वो आपको कुछ भी सर्व नहीं कर रहा और अगर सर्व कर रहा है तो वो सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव है। रिमूव करें उसे, हटाएँ अपनी लाइफ में से। अपने फ़ोन को साफ करें, अपने घर को साफ करें, अपने माइंड को साफ करें और उन चीज़ों पर काम करना शुरू करें जो आप एक्चुअली अब करना चाहते हैं, ठीक है। अब इन चीज़ों के ऊपर जब आप कॉन्शियसली लगेंगे तो आपको अपने आप को तीन महीने तक टास्क देना है। अपने लिए नोट्स बनाएं, अपने लिए टू do list बनाएं और ये देखें कि आप रोज़ कैसे उस चीज़ को कर रहे हैं। सुबह ही सुबह इस तरीके की लिस्ट को अपने फ़ोन के अंदर रखें, अपने आप स्टिकी नोट्स बना करके रख सकते हैं, आप कोई वॉल पर एक चार्ट पेपर चिपका करके वहां पर अपने स्टिकी नोट्स को लगा सकते हैं। आप जैसे भी जिस भी चीज़ में कंफर्टेबल हों उन चीज़ों को करना शुरू करें और अपने आप को रिवॉर्ड दें। जब भी आप वो चीज़ करें, मैंने कैसे शुरू किया था मैं आपको बताती हूँ। वर्कआउट करना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। मुझे लगता था अरे यार क्या यार, फिर अब एक डेढ़ घंटा जाओ, अरे यार फिर यार, ऐसा ही लगता था। तो मैंने क्या किया ना, मेरा जो रूम से निकलने वाली जगह थी ना, वहाँ पर स्विच बोर्ड लगा था और स्विच बोर्ड थोड़ा सा बाहर की तरफ निकला था, उसमें ज़रा सा ऐसा इतना सा लकड़ी का फट्टा सा था। मैंने क्या किया ना, वहां पर किसी को दिखता भी नहीं था और पेंसिल से ना मैं क्या करती थी, day one tick, day two tick. तो जब वो day three, day four, day five और रोज रोज जब टिक दिखता था तो अच्छा लगता था। अपने आप को ही खुशी मिलती थी कि यार मैंने पूरा एक हफ्ता वर्कआउट किया है, अब मुझे आठवें दिन नहीं छोड़ना, नहीं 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 नहीं, चाहे आधा ही घंटा सही, चाहे पौना ही घंटा सही, पर मुझे अभी जाना है। फिर जब एक दिन आधा पौना घंटा हो जाता था, फिर मैं कहती थी नहीं नहीं अभी डेढ़ घंटा वापस से करना है। तो फिर जब भी मैं नेक्स्ट वीक के डेढ़ घंटे पे आती थी, टिक के साथ अपने आप को स्टार देती थी। और डेढ़ घंटे में अगर मैंने ज़्यादा रनिंग कर ली है या ज़्यादा अच्छी वाली एक्सरसाइज कर ली है तो डबल स्टार भी देती थी। और फिर महीने के एंड में मैं अपने आप को रिवॉर्ड देती थी, कोई ऐसी चीज़ खाती थी या कोई ऐसी चीज़ करती थी जो मुझे ऐसा लगता था कि मैंने अपने आप को रोक के रखा है। तो ऐसी चीज़ों के लिए ऐसा भी आप कर सकते हैं। जैसे आप पढ़ रहे हैं, आप कुछ पढ़ना चाहते हैं और आपको वो कंप्लीट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो उस बीच में उस चीज़ को बिल्कुल ही छोड़ दें और रिवॉर्ड के लिए उसे रखें। आपको मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए आपको कोई दो चैप्टर कंप्लीट करने हैं और आपके पास में टाइम सिर्फ और सिर्फ दो हफ्ते का ही है, तो वो दो चैप्टर को पूरी तरीके से कंप्लीट करने के बीच में अपनी कोई फेवरेट चीज़ छोड़ दें। आपकी फेवरेट कोई भी चीज़ हो सकती है, दाल राइस हो सकते हैं, सब्जी रोटी हो सकती है, आपकी कोई चॉकलेट हो सकती है, कॉफ़ी हो सकती है, अदरक वाली चाय हो सकती है, उसको छोड़ दें और रिवॉर्ड के टाइम के लिए उसको रखें। सच में ये काम करता है, ये मैंने खुद के साथ में भी किया है। मुझे मीठा बहुत ज़्यादा पसंद है, I love sweets. तो मैं क्या करती थी ना, आज भी करती हूँ, आज भी करती हूँ, क्योंकि मैं इतना मीठा नहीं खा सकती, मीठा खाना इतना अच्छा नहीं होता है, तो मैं महीने का एक दिन रखती हूँ, पूरा महीना मैं वर्कआउट करूंगी विदाउट एनी एक्सक्यूज। तो जब महीने के पूरे तीस दिन मैं कंप्लीट करूंगी तो एक दिन मैं कुछ भी अपना फेवरेट मीठा खाऊंगी, गुलाब जामुन खा लूंगी, आइसक्रीम खा लूंगी, या जो कुछ भी मीठा होगा मैं खा लूंगी। तो इससे क्या होगा, मैं पूरे महीने मीठा कंज्यूम भी नहीं कर रही हूँ, जो कि नहीं करना चाहिए, हेल्थ वाइज वो अच्छा नहीं है, मैं उससे बच भी जाती हूँ। और क्योंकि वो मेरा फेवरेट है तो मैं उसको एज ए रिवॉर्ड वहाँ रख लेती हूँ और इस बहाने से मेरा वर्कआउट भी हो जाता है, एक्सरसाइज भी हो जाती है, जो भी मुझे करना होता है वो मेरा हो जाता है और फिर रिवॉर्ड का इंतज़ार मुझे रहता है। अब यहाँ पर आपको ये समझना है, अगर आपने पूरे एक महीने में पाँच दिन से ज़्यादा का गैप किया तो आपको रिवॉर्ड नहीं मिलेगा अगले एक महीने के लिए। मैं इस तरीके से अपने आप को पनिश भी करके देख चुकी हूँ। मैं अपनी सबसे ज़्यादा स्ट्रिक्ट टीचर खुद के साथ ही हूँ। तो जब मैं इस तरीके से अपने आप को बच्चा समझ के, अपने आप को लर्नर समझ के, अपने आप का ही स्टूडेंट समझ करके अपने आप को ट्रेन करती हूँ तो वो चीज़ मेरे लिए हमेशा ही हेल्पफुल साबित हुई है और हमेशा ही ये चीज़ मेरे लिए काम करती है। तो अगर आप इस तरीके से तीन महीने तक अपने थॉट्स पर, अपने फ़ोन पर और अपने घर पर, अपनी हर एक चीज़ पर काम करना शुरू करते हैं जो करना चाह रहे थे अगले तीन महीने तक, फालतू टाइम वेस्ट करना बंद कर दीजिए। वो आपका फ़ोन ही है जो सबसे ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट करवाता है। वो ऐसे फ्रेंड्स हैं जहाँ पर आप गॉसिपिंग में लग गए तो घंटों निकल जाते हैं और पता भी नहीं चलता है। So don't waste your time seriously ये मनी से भी ज़्यादा प्रीशियस है आपका जो समय जा रहा है। तो वो समय को आप अच्छे तरीके से इन्वेस्ट कीजिए। अगले तीन महीने के बाद में आप अपना जीवन पूरी तरीके से बदलता हुआ देखेंगे, क्योंकि आपका घर, आपका फ़ोन, आपका माइंड डिक्लटर होगा। आप वहाँ पर नई चीज़ें लगने की जगह बना देंगे, नई चीज़ों को उतरने की जगह बना देंगे। जब आपके पास में ढेर सारा समय बचेगा तो वो उन चीज़ों पर आप लगा सकेंगे जो एक्चुअली आपके लिए ज़रूरी हैं, जो करना आपके लिए बेहद ज़रूरी है और आपने बहुत टाइम से छोड़ा हुआ था। तो ये तीन महीने तीन महीने के बाद में आपको आंसर मिलेगा कि इन तीन महीनों ने आपके लिए किया क्या है। इस बीच में आप चाहें तब जादू प्रैक्टिस ले सकते हैं। ट्रस्ट मी, दो महीने तो वही आपकी बहुत सारी हेल्प कर देगी, जहाँ पर वर्कआउट, एक्सरसाइज, मेडिटेशन ये सब तो अपने आप ही जुड़ जाता है उस वाली प्रैक्टिस के अंदर, राइट। और उसके अलावा डिक्लटरिंग वाला जो मैटर है वो आप अपने आप से कर लीजिए। उसके अलावा जितनी भी सारी चीज़ें हैं बहुत कुछ आपको जादू प्रैक्टिस के अंदर ही मिल जाएगा और साथ के साथ आप समझ पाएंगे कि आप अपनी ज़िंदगी में एक्चुअली अब अपने आप को कुछ दे रहे हैं, रियली में कुछ दे रहे हैं। ट्राई करके देखिए, ये ज़रूर तीन महीने आपकी ज़िंदगी बदल के रख देंगे। ट्राई करके देखिए, सिर्फ ट्राई करके देखिए, कोशिश कीजिए। अगर आप इतनी सी भी कोशिश करेंगे ना तो डिवाइन एनर्जी, वो एनर्जी आपकी हंड्रेड परसेंट कोशिश करेगी और आपकी कोशिश में भी वो साथ देगी। यस, डिवाइन एनर्जी भी हमारे लिए कोशिश करती है। अगर ये वीडियो तक भी आप आ गए हैं ना तो किसी और की वजह से नहीं आए हैं, उस एनर्जी ने ही पहुंचा दिया है कि चलो यार अब लगा लो अपने ऊपर तीन महीने, बदल लो अपने जीवन को। ट्राई करके देखने में कुछ नहीं जाता। आपका जीवन है, आपके तीन महीने हैं, आपका पल पल अगर बर्बाद हो रहा है तो उसको आबाद कीजिए, उसको बनाइए, उसको खूबसूरत कीजिए और फिर देखिए कि आपकी ज़िंदगी बदलेगी तो कितनी खूबसूरत हो जाएगी। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार, ताकि अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all. Tata.